हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस ड्रामा की सेकेंड लास्ट एपिसोड की शुरुआत में जब शू की आंख खुलती है तो ये फैक्ट्री की छत पर ही सो रहा होता है। शू अब नीचे से अपना फोन उठाता है, लेकिन शू के फोन की बैटरी खत्म हो चुकी होती है और इसके साथ ही यहाँ पर गार्ड आ जाता है जो शू को इस तरह से देखकर परेशान होता है और इससे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। शू गार्ड से इसका फोन मांगता है। गार्ड शू को अपना फोन दे देता है। शू गोंगली से बात करने के बाद फोन गार्ड को वापस कर देता है। इसके बाद आज यंग जियान जोयंग को तेंग्यू से लेने के लिए आया होता है। जैसे ही यंग जियान जोयंग के पास आता है तो जोयंग इसको हग करती है। ये दोनों काफी खुश दिखाई दे रहे होते हैं। यंग जियान इससे पूछता है कि हम कहाँ पर जा रहे हैं। जोयंग कहती है कि तुम्हें जल्द पता चल जाएगा और फिर ये दोनों खुशी खुशी एक दूसरे का हाथ पकड़ कर यहाँ से चले जाते हैं। अब यंग जियान जोयंग के साथ नहर पर आ गया होता है। जोयंग कहती है कि तुम मेरा यहाँ पर स्कूल के बाद इंतजार किया करते थे और घर तक मुझे छुप कर फॉलो किया करते थे। यंग जियान कहता है कि मुझे डर था कि कहीं तुम्हें कोई तंग ना करे। जोयंग कहती है कि मैं जानती हूँ, इस कारण मैं इतने साल एक गलत फहमी में रही हूँ। जोयंग कहने लगती है कि मैं तुम्हारी डैड से नफरत करती थी, मैं बस ये बात मानना नहीं चाहती थी कि मैं तुम पर बहुत ज्यादा रिलाय करती हूँ और इससे भी ज्यादा मैं ये बात मानने के लिए तैयार नहीं थी कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। यंग जियान हैरान होते हुए उससे पूछता है कि क्या तुम मुझे काफी लंबे टाइम से पसंद करती हो। जोयंग कहने लगती है कि जब मैं रिवर में गिर गई थी तो मुझे लगा था कि गाओई ने मेरी जान बचाई है और उसके बाद से ही मैंने गाओई को इतना स्पेशल ट्रीट करना शुरू कर दिया था। जोयंग कहने लगती है कि मुझे ऐसा लगता था कि जब तक मैं गाओई को पसंद करती रहूंगी तो मैं उन प्रॉब्लम्स को अवॉइड कर सकती हूँ जिनको मैं फेस नहीं करना चाहती, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे एहसास होने लगा कि मैंने अपने आप से कितने झूठ बोले हैं। शायद इसी तरह से मैं अपने दिल में सबसे बड़ी उलझन का सामना नहीं करना चाहती थी। यंग जियान कहता है कि मुझे इस सब के बारे में कुछ भी नहीं पता। जोयंग कहती है कि ये बिल्कुल नेचुरल है कि तुम्हें किसी बात के बारे में मालूम नहीं है, क्योंकि मुझे भी अभी ही ये बातें रियलाइज हुई हैं। जोयंग यंग जियान से कहती है कि अब इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारी डैड ने क्या किया है, मेरे लिए तुम मेरी जिंदगी की सबसे ब्राइट रोशनी हो। ये सुनकर यंग जियान इमोशनल हो जाता है और जोयंग को हग करता है। इसके बाद ये दोनों फिशिंग करने के लिए जाते हैं। वहाँ भी ये दोनों काफी एंजॉय करते हैं। वापस आने के बाद जोयंग यंग जियान की कार पर डिजाइन बनाती है और डिजाइन बनाने के बाद इससे पूछती है कि क्या तुम इस डिजाइन से सेटिस्फाइड हो। तो यंग जियान मुस्कुराते हुए कहता है कि हाँ, बहुत ज्यादा। जोयंग यंग जियान से पूछती है कि तुम डिनर के लिए क्या खाओगे, तो यंग जियान कहते हैं कि तुम डिसाइड करोगी। और जोयंग ने यंग जियान की कार पर इसके ऑनलाइन स्टोर का नाम लिखा होता है। आज शो की मिस्टर डू और क्लाइंट्स के साथ एक मीटिंग होती है। जब क्लाइंट्स यहाँ से चले जाते हैं तो शो मिस्टर डू से कहता है कि क्या आपने वो प्रपोजल पढ़ा है जो मैंने आपको भेजा था। मिस्टर डू कहते हैं कि हाँ। शो कहता है कि आप फिर क्या सोचते हैं, तो मिस्टर डू कहते हैं कि तुमने तेंग्यू के बारे में जो प्रॉफिट एनालिसिस किया है वो बहुत ज्यादा प्रोफेशनल है। शो कहता है कि क्या आप एग्जिट प्रॉफिट के साथ सेटिस्फाइड हैं? मिस्टर डू कहते हैं कि जब तुम्हारा एनिडा के साथ ये प्रोजेक्ट खत्म हो जाएगा तो मैं भी अपना वादा पूरा कर दूंगा। शो मिस्टर डू को कहता है कि आपने मुझे बॉशिंग में इनवाइट किया, इसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और आपने मुझे ये बात भी रियलाइज करवाई है कि एक अच्छे इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए और क्या नहीं। मिस्टर डू कहते हैं कि मेरे तुम्हारे बारे में सारे अंदाजे ठीक थे, तुम्हें पास्ट को पास्ट में ही छोड़ देना चाहिए और फ्यूचर के लिए मेहनत करनी चाहिए। शू कहता है कि मेरा हौसला बढ़ाने के लिए शुक्रिया, लेकिन मुझे लगता है कि मैं बाओशिंग के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के लिए सूटेबल नहीं हूँ। इसके साथ ही मैं अपने सब पैसों से तेंग्यू के सारे शेयर्स खरीद लूंगा जो बाओशिंग के पास हैं और मुझे उम्मीद है कि आप मेरी विश को दोबारा जरूर पूरा करेंगे। ये बात सुनकर मिस्टर डू गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं कि क्या तुम जानते भी हो कि तुमने भी क्या कहा है। शू कहता है कि आपने जो एग्जिट प्रॉफिट अप्रूव किया है उसके मुताबिक मैं बाओशिंग को वही दूंगा जो वो डिजर्व करता है। मिस्टर डू कहते हैं कि मुझे लगा था कि मेरी पिछली बार की चेतावनी के बाद तुम फिर से कोई बेवकूफों वाली हरकत नहीं करोगे। शू कहता है लेकिन मुझे लगता है कि एक इन्वेस्टर के लिए प्रोफेशनल बॉटम लाइन होना भी जरूरी है। अब हमें वो सीन दिखाया जाता है कि जब शू लीडर डिपार्टमेंट से बाहर आता है तो गाओई शू से बात करने के लिए कहता है। गाओई शू से कहता है कि एक साल पहले पीस लोन के शेनगुई के गायब होने की खबर बाओशिंग ने लीक की थी, मुझे लगता है कि तुम इस बारे में जानते हो। शू कहता है कि तुम्हारा इस बात से क्या मतलब है। गाओई कहता है कि तुम्हें मेरे सामने एक्टिंग करने की जरूरत नहीं है, मैं बस ये चाहता हूँ कि तुम जियांग को इस तरह की चीजों से नुकसान नहीं पहुँचाओ। शू कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे पास मेरे सामने इस तरह की कोई बात करने का भी हक है। ये कहकर शू यहाँ से चला जाता है। अब मिस्टर डू कहते हैं कि हाँ, मैंने ही ये खबर फैलाई थी और इन्वेस्टमेंट मार्केट में ये बहुत ही आम बात है। शू कहता है कि मुझे अभी ये बात रियलाइज हुई है कि मेरे और आपके चीजों के नॉर्मल स्टैंडर्ड में काफी फर्क है। मिस्टर डू कहते हैं कि ऐसा इसलिए क्योंकि अभी तक तुम एक मैच्योर इन्वेस्टर नहीं हो और तुमने मेरी चेतावनी को भी अपने दिमाग में नहीं रखा। शू बहुत ही कॉन्फिडेंट अंदाज में कहता है कि क्या मुझे एनिडा की स्कीम की भी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। मिस्टर डू शू से कहते हैं कि तुम जानते भी हो कि तुम्हारे आज के फैसले के बाद क्या होगा। शू कहते हैं कि क्या आपको डर लग रहा है कि जब मैं अपना सब कुछ खो दूंगा तो ये आपकी ग्रैंड स्कीम को भी नुकसान पहुंचाएगा। शू कहता है कि मुझे यकीन है कि आपने मेरी स्किल्स तो देख ही ली होंगी अब तक, और मुझे यकीन है कि मैं बहुत अच्छे से काम करूंगा। ये कहते हुए शू मिस्टर डू को फाइल दे रहा होता है। अब मिस्टर डू भी इस फाइल को पकड़कर खोल लेते हैं। इसके बाद शू गोंगली के साथ जा रहा होता है। गोंगली शू को हीरो फ्लाई के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा होता है। गोंगली शू से पूछने लगता है कि तुम हीरो फ्लाई में इतना इंटरेस्टेड क्यों हो। शू कहता है क्योंकि सिर्फ हीरो फ्लाई ही हाइकिंग शूज ब्रांड है अपनी सौ साल हिस्ट्री के साथ। एनिडा को इसकी बहुत जरूरत है। सबसे टॉप चाइनीज ब्रांड एक सौ साल पुराने फॉरेन ब्रांड को खरीद लेगा। ये मार्केट के लिए बहुत अच्छी स्टोरी होगी और हीरो फ्लाई का मेजर शेयर होल्डर इस वक्त बहुत ज्यादा कर्जे में है, इसीलिए उसको भी एनिडा की जरूरत है। इसके बाद दिखाया जाता है कि शू इस प्रपोजल के बारे में मिस तैंग को बता देता है। मिस तैंग कहने लगती कि मैंने नहीं सोचा था कि एंड में चीजें इस तरह से खत्म होंगी। तो शू कहता है कि क्या आप इस डील से सेटिस्फाइड हैं? मिस तैंग कहती है कि इस सब का प्रोसेस इतना अच्छा नहीं था लेकिन रिजल्ट काफी अच्छे हैं। शू कहता है कि यूरोपियन मीडिया भी इसके बारे में रिपोर्ट करेगा जिससे ये डील और भी ज्यादा वैल्यूएबल बन जाएगी। मिस तैंग कहती है कि हमें जल्द से जल्द कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेना चाहिए और अब शू की मिस तैंग के साथ ये डील फाइनल हो जाती है। अब शू मिस्टर डू को बता रहा होता है कि एनिडा ने भी हीरो फ्लाई के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है। शू कहता है कि इस तरह से आपकी बनाई हुई स्कीम में मिस्टर मे, एनिडा और ना आपको बाउशिंग को कोई भी नुकसान हुआ है। मिस्टर डू कहते हैं कि क्या तुमने तेंग्यू के शेयर्स वापस खरीदने की कॉस्ट को कैलकुलेट किया है? तुम बहुत अच्छे तरीके से जानते हो कि ये कॉस्ट एनिडा के लिए कोई भी अहमियत नहीं रखती, लेकिन तुम्हें सिर्फ तेंग्यू के शेयर्स खरीदने के लिए अपनी सारी दौलत लगानी पड़ेगी। शो कहता है कि हर चीज में ही मुश्किलात होती हैं, मैं बस इसको ट्राई करना चाहता हूँ। शो कहता है कि जब से मैं बाउशिंग में आया हूँ तो मेरी परफॉर्मेंस काफी अच्छी है, इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि तेंग्यू के शेयर्स वापस खरीदने के लिए आप मुझे फंड रेज करने के लिए एक हफ्ते का वक्त देंगे। मिस्टर डू कहते हैं कि मैं तुम्हें तुम्हारी इमेच्योरिटी को साबित करने के लिए एक हफ्ते का वक्त देता हूँ। शू थैंक्स बोलकर यहाँ से चला जाता है। अब शू जब यहाँ से बाहर आता है तो गोंगली शू को इसका कोट देता है और पूछता है कि क्या हम लोग जॉब स्विच कर रहे हैं या फिर हम नया बिजनेस शुरू करने वाले हैं, लेकिन आप जो भी करेंगे मैं उसमें आपको फॉलो करूंगा। शू कहते हैं कि सबसे पहले पैसे बोरो करने में तुम मेरी मदद करो। इन दोनों को तो ये बात समझ में नहीं आती कि किन पैसों की बात कर रहा है। तो शू कहता है कि बहुत सारे पैसे बोरो करने हैं। ये कहकर शू कार में बैठ जाता है। दूसरी तरफ जियांग की मिस्टर यी से लाइव स्ट्रीम वाली बात पर बहस चल रही होती है। मिस्टर यी कहते हैं कि हमें लाइव स्ट्रीम करने की कोई भी जरूरत नहीं है। जियांग कहती है कि ठीक है, मैं आपकी बात मान लेती हूँ। मिस्टर यी भी इस बात पर हैरान होते हैं कि तुम मेरी बात मानने के लिए तैयार हो गई हो। जियांग कहती है कि मैं उनको अभी इन्फॉर्म कर देती हूँ कि वो लाइव स्ट्रीम कैंसिल कर दें। ये कहकर जियांग यहाँ से चली जाती है। अब शो घर पर वापस आता है तो इसकी मॉम यहाँ पर इसका इंतजार कर रही होती हैं। शो की मॉम इससे कहने लगती हैं कि हमारे बिजनेस पर हमेशा ही बहुत ज्यादा आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं। तुम हमेशा कहा करते थे कि हम डिफरेंट जनरेशन से हैं, इसीलिए हमारा काम करने का अंदाज और मसलों को देखने का अंदाज भी मुख्तलिफ है, लेकिन एक चीज मैं समझ सकती हूँ कि तुम किस तरह से सोचते हो। शो कहते हैं कि मुझे अभी ये बात रियलाइज हुई है कि इन्वेस्टर होने की हैसियत से हमें इस तरह की कंपनीज को डेवलप होने का एक और मौका देने के लिए इनकी मदद करनी चाहिए। शो अपनी मॉम से कहता है कि आप एक मिनट यहीं पर रुकें। शो अपनी मॉम को एक प्रपोजल देता है और कहता है कि ये ब्रांड को इम्प्रूव करने का प्रपोजल है जो प्रोफेशनल्स ने शूफेंग के लिए बनाया है। शू कुछ कह ही रहा होता है तो मॉम कहती है कि मैं तुम पर भरोसा करती हूँ और मैं इनको जल्दी कांटेक्ट कर लूंगी। ये सुनकर तो शू काफी हैरान हो जाता है। तो मॉम कहती है कि तुम इस तरह से क्यों देख रहे हो, तुम्हें क्या लगा था कि मैं इनकार कर दूंगी? शू कहता है कि मैंने बस ये नहीं सोचा था कि आप इतनी जल्दी मान जाएंगी। मॉम कहती है कि पहले मैंने शूफेंग के लिए तुम्हारे रिकमेंड किए हुए लोगों को इसलिए इनकार किया था क्योंकि उस वक्त पर तुम्हें ये नहीं मालूम था कि तुम्हें क्या चाहिए और मुझे और तुम्हारे डैड को शूफेंग फैक्ट्री से किस चीज की जरूरत है, लेकिन इस दफा तुमने काफी सोच समझ कर ये प्रपोजल बनाया है और तुम्हारे प्रोफेशनल्स ने इस प्रपोजल में शूफेंग के फ्यूचर को भी नजर में रखा है। शो कहता है कि मैं गलत था, मैंने नहीं कभी सोचा था कि मेरे डैड क्या चाहते थे, मैंने सिर्फ अपनी फीलिंग्स की ही परवाह की है। अगर मेरे डैड वाकई में फैक्ट्री को सेल करना चाहते होते तो वो कभी भी मशीन को रिपेयर करने के लिए वापस नहीं जाते। ये बातें करते हुए शो काफी इमोशनल हो गया होता है। तो मॉम शो का हाथ पकड़ते हुए कहती हैं कि अब से तुम जो भी फैसला करोगे मैं और तुम्हारी फैमिली तुम्हें सपोर्ट करेंगे। अब लाइव स्ट्रीम में ताओ अपने सभी फैंस से माफी मांग रही होती है कि मैंने पहले आपको क्लाउड फुटवेयर रेकमेंड किया था और उसके बारे में लाइव स्ट्रीम करने के लिए भी कहा था, लेकिन किसी कारण अब क्लाउड फुटवेयर के बारे में लाइव स्ट्रीम नहीं हो रही। गोंगली शू से कहता है कि क्लाउड फुटवेयर फिर से ट्रेंडिंग में है। शू कहता है कि क्यों, क्या हुआ? गोंगली कहता है कि ताशा यिंग क्लाउड फुटवेयर के नए प्रोडक्ट को पहले प्रमोट करने वाली थी, लेकिन कल रात उसकी लाइव स्ट्रीम कैंसिल हो गई। लेकिन कल की लाइव स्ट्रीम में एंड मोमेंट पर क्लाउड फुटवेयर ने अपनी कोलेबोरेशन को खत्म कर दिया। शू कहता है कि क्या क्लाउड फुटवेयर ने इसके बारे में कोई एक्सप्लेनेशन दी है? तो गोंगली कहता है कि उनके वीबो अकाउंट पर नेगेटिव कमेंट्स का सैलाब आया हुआ है। शू कहता है कि ताओशा यिंग एक टॉप इन्फ्लुएंसर है तो उसने प्रोडक्ट को प्रमोट करने से पहले डिपॉजिट जरूर लिया होगा। और गोंगली कहते हैं कि जियांग भी अपनी बात से फिरने वालों में से नहीं है। शू कहते हैं कि यही उसका स्टाइल है, हो सकता है कि वो चाहती हो कि लोग ये करंट सिचुएशन देखें। गोंगली कहता है कि आखिर जियांग को इससे क्या फायदा हासिल हुआ होगा। शू कहता है कि तुम कुछ मीडिया आउटलेट्स को तलाश करके इस ट्रेंड को मजीद बढ़ाओ। गोंगली कहता है कि तुम्हारा और जियांग का ब्रेकअप हो गया है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि हम इस सिचुएशन का फायदा उठाकर दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो शू कहता है कि गोंगली मैं तुम्हें बहुत ज्यादा एनुअल सैलरी देता हूँ, इसलिए तुम अभी जाकर उनको कांटेक्ट करो। दूसरी तरफ क्लाउड फुटवेयर में सभी लोग काफी ज्यादा परेशान होते हैं क्योंकि इनके क्लाइंट्स भी अब इनसे एक्सप्लेनेशन मांग रहे होते हैं। अब ये सब जियांग से कहते हैं कि तुम कुछ बताओ कि हमें इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। तो जियांग कहते हैं कि मैं तो मिस्टर यी की बात मानती हूँ और मिस्टर यी काफी कॉन्फिडेंट थे इस लाइव स्ट्रीम को कैंसिल करने से पहले, और कहती है कि मिस्टर यी ने इसका कोई हल भी सोच कर रखा होगा, जबकि मिस्टर यी तो काफी ज्यादा परेशान होते हैं। अब सीनियर वर्कर कह रही होती है मिस्टर यी को ऊंची आवाज में कि हमें यंग लोगों के भी आइडिया सुनने चाहिए। जियांग इनको कुछ बताने वाली होती है, फिर कहती है कि हम इस बात को भूल जाते हैं। तो साथ ही मिस्टर यी कहते हैं कि तुम कहो तुम क्या कहना चाहती हो, इस बार मैं तुम्हारी बात सुनूंगा। जियांग कहती है कि क्या आप सिर्फ इस दफा मेरी बात सुनेंगे? तो मिस्टर यी कहते हैं कि तुम लोग कुछ भी कर सकते हो, बस ये फैक्ट्री बंद नहीं होनी चाहिए। ये कहकर मिस्टर यी यहाँ से चले जाते हैं और मिस्टर यी को मनाने के लिए जियांग ने यही स्कीम बनाई होती है। सभी लोगों के यहाँ से जाने के बाद जियांग लैपटॉप खोलती है जिसमें इसने अपॉलोजी लेटर लिखा होता है। अब गोंगली और शू जब लंच कर रहे होते तो गोंगली उसको बताता है कि क्लाउड फुटवेयर ने सबसे माफी मांग ली है और सबको ये बताया गया है कि ये सारा मसला सिर्फ प्राइस के कारण ही हुआ है। शू भी इसको देखकर मुस्कुरा रहा होता है। अब जियांग बैठकर कमेंट्स पढ़ रही होती है जो कि क्लाउड फुटवेयर को सपोर्ट कर रहे होते हैं कि इन्होंने अपनी क्वालिटी पर कोई भी समझौता नहीं किया। अब गोंगली शू को बता रहा होता है कि जियांग की इस मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के कारण ये टॉपिक तीन दफा टॉप ट्रेंडिंग में आ चुका है। शू कहता है कि अब तो क्लाउड फुटवेयर्स की सेल्स भी डबल हो गई होंगी। गोंगली कहता है कि ये एक इन्फ्लुएंसर से अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करवाने का मुफ्त तरीका है। क्लाउड फुटवेयर ने भी अपनी रेपुटेशन फिर से बना ली है और साथ ही ताओशा यिंग के भी फॉलोअर्स काफी ज्यादा बढ़ गए हैं। साथ ही शू को मिस्टर मे का मैसेज आता है जो इससे मिलना चाह रहे होते हैं। गोंगली कहता है कि मिस्टर मे कभी भी तिंग्यू में ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करेंगे। शू कहता है कि मैंने ये प्लानिंग नहीं की कि मिस्टर मे तेंग्यू को कंट्रोल करें। शू कहता है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट जोन में क्लोथिंग और शू इंडस्ट्रियल पार्क के लिए मैंने डील कर ली है। ये स्मार्ट प्रोडक्शन लाइन में इन्वेस्ट करेंगे ताकि ये इंडस्ट्रियल पार्क को ज्वाइन करने के लिए और भी इंटरप्राइज को इनवाइट करें। तेंग्यू भी इनमें से एक होगा और मेरे पास जितने एसेट्स हैं और जो हमने फंड रेज किए हैं उसके साथ हम इस मसले को मुकम्मल तौर पर हल कर लेंगे। गोंगली कहते हैं कि क्या तुम पागल हो, तुम अपने सारे एसेट्स कैसे बेच सकते हो। दूसरी तरफ ताओशा यिंग और जियांग एक साथ बैठ कर ड्रिंक कर रही होती है और अब हमें दिखाया जाता है कि ये सारी स्कीम जियांग ने ताओशा यिंग के साथ ही बना ली थी। अब मिस्टर ये सभी वर्कर्स को अपने साथ फैक्ट्री में लेकर आते हैं तो वर्कर पूछने लगते हैं कि आप हमें इस टाइम पर यहाँ पर क्यों लेकर आए हैं, आप हमसे क्या कहना चाहते हैं। इसी मोमेंट पर इस ड्रामा की सेकेंड लास्ट एपिसोड खत्म हो जाती है।